मैं ये जो ट्रैफिक रेगुलेशंस एक्सप्लेन करने की कोशिश करूँगा वो ज्योग्राफिकल व्यू से करूँगा। सबसे पहले हम दिल्ली की बॉर्डर्स की बात करते हैं, बाहर से अंदर आएंगे तो सबसे पहला रेगुलेशन जो होगा वो हमारा बियॉन्ड दिल्ली बॉर्डर होगा। उसमें सबसे पहले नॉन डेस्टाइंड व्हीकल, जिन व्हीकल या पैसेंजर्स या कम्यूटर्स को दिल्ली में उनकी मंजिल नहीं है, उन्हें कहीं और जाना है, राजस्थान से उत्तराखंड जाना है लेकिन दिल्ली में से गुजर रहे हैं, ऐसे व्हीकल्स जो है, ऐसे कम्यूटर्स अपनी जर्नी एडवांस में प्लान कर ले, उन्हें दिल्ली में प्रवेश नहीं मिलेगा। उन्हें डाइवर्ट कर दिया जाएगा ईस्टर्न और वेस्टर्न पेरिफेरल एक्सप्रेसवे पर। नंबर टू आता है बॉर्डर्स पर। बॉर्डर्स पर जैसे सर ने बताया आप, आपको कि heavy goods vehicle, medium goods vehicle, light goods vehicle, ये कोई भी कमर्शियल व्हीकल जो है वो दिल्ली की बॉर्डर्स में उन दिनों में जब रेगुलेशंस इंप्लीमेंट होंगे तब वो एंटर नहीं कर पाएंगे। यहाँ पर हमारी बॉर्डर पर डे नाइट विजिल रहेगी। इसमें एक एक्सेप्शन रहेगा, जो एसेंशियल कमोडिटीज़ है जैसे कि दूध हो गया, सब्जी हो गई, फल हो गए, मेडिकल सप्लाईज हो गई इत्यादि, जो एसेंशियल कमोडिटीज़ लेके आ रहे हैं ऐसे गुड्स व्हीकल को प्रवेश मिलेगा दिल्ली में, लेकिन इन्हें अपनी मंजिल की तरफ प्रॉपर गाइड किया जाएगा। और जैसे सर ने बताया कि रिंग रोड उससे आगे वो नहीं आ पाएंगे। अगर नई दिल्ली में उनकी मंजिल है तो बेशक वो आ पाएंगे। इंटरस्टेट बसेस की बात करते हैं जो दूसरे राज्यों से दिल्ली में आती है, तो ऐसी बसेस को दिल्ली की बॉर्डर में प्रवेश मिलेगा, लेकिन इनके जो टर्मिनेटिंग पॉइंट्स है जिसे हम आईएसबीटी कहते हैं, टर्मिनस के नाम से आप फेमसली जानते हैं, सराय काले खां हो गया, कश्मीरी गेट हो गया, तो यहाँ तक वो नहीं आ पाएंगे। इनके अलग अलग टर्मिनेटिंग पॉइंट्स है जो कि रिंग रोड पर स्थित है, वो उससे आगे अंदर नहीं आ पाएगी आईएसबीटी सर्विस। जो बसेज दिल्ली में पहले से मौजूद है वो दिल्ली में जो भी रोड नेटवर्क है उस पर चल पाएगी, लेकिन वो रोड नेटवर्क सीमित रहेगा, रिंग रोड और रिंग रोड से बॉर्डर के बीच वाला रोड नेटवर्क। रिंग रोड से अंदर एनडीएमसी इलाके में बसेज नहीं चल पाएगी। अगर हम जनरल ट्रैफिक की बात करते हैं तो बॉर्डर से जो जनरल ट्रैफिक है वो आ पाएगा, रिंग रोड तक आ पाएगा, रिंग रोड और बॉर्डर्स के बीच में वो चल पाएगा। इसमें एक एक्सेप्शन रहेगा कि जो बसेज है वो रजोकरी बॉर्डर से दिल्ली में प्रवेश नहीं कर पाएगी। इसके बाद हम बात करते हैं टीएसआर और टैक्सी की। तो टीएसआर और टैक्सी जो है ये नई दिल्ली की सीमा में प्रवेश नहीं कर पाएगी। अब यहाँ पर मैं आपको इंट्रोड्यूस करूंगा, एक कंसेप्ट है कंट्रोल्ड जोन वन, दूसरा है कंट्रोल्ड जोन टू और तीसरा है रेगुलेटेड जोन। जो कंट्रोल्ड जोन वन है ये मोटा मोटा नई दिल्ली जिला जो है, न्यू दिल्ली पुलिस डिस्ट्रिक्ट, उसके साथ मेल खाती है इसकी बॉर्डर। जो कंट्रोल्ड जोन टू है वो थोड़ा सा पोर्शन है सेंट्रल डिस्ट्रिक्ट का, नॉर्थ डिस्ट्रिक्ट का, जो कि राजघाट की मूवमेंट को केटर करेगा। और जो रेगुलेटेड जोन है वो रिंग रोड के अंदर का जो इलाका है उसे रेगुलेटेड जोन के नाम से हम इसमें डिस्क्राइब करेंगे।
तो टीएसआर और टैक्सी जो है वो कंट्रोल्ड जोन वन में एंटर नहीं कर पाएगी जब रेगुलेशन का पीरियड होगा। इसमें फिर एक्सेप्शन है, जो नई दिल्ली ज़िले के बाशिंदे हैं, यहाँ के बोनाफाइड रेसिडेंट्स है, यहीं उनका घर है, उनके पास आईडी प्रूफ है, तो वो टीएसआर और टैक्सी का उपयोग कर पाएंगे अपने घर तक पहुंचने के लिए। इसके अलावा जो टूरिस्ट जिनके पास वैलिड बुकिंग है होटल के, वो टीएसआर और टैक्सी का इस्तेमाल करके नई दिल्ली के अंदर आ सकते हैं। जो नेविगेशन ऐप की बात करी सर ने, जैसे कि गूगल मैप माई इंडिया, तो ये सेवाएं इस्तेमाल करेंगे आप, आपको जो रूट की क्वेरी होगी आपकी, उसमें प्रॉपर गाइडेंस मिलेगा इन रेगुलेशन को ध्यान में रखते हुए। आप अगर एयरपोर्ट से नई दिल्ली का रेगुलेशन मांगेंगे तो नई दिल्ली की बॉर्डर तक आपको रेगुलेशन मिलेगा, डायरेक्शन मिलेगा। उसके बाद जो हमारा अरेंजमेंट होगा, लोकल पुलिस का अरेंजमेंट होगा, वहाँ पिकेट पर रोका जाएगा, आदमी ने अपना आईडी प्रूफ दिखाया, वेरीफाई कर लिया गया, फिर उसकी गाड़ी अंदर जाएगी, चाहे वो प्राइवेट गाड़ी है, चाहे वो टीएसआर है, चाहे वो टैक्सी है, उसको जाने दिया जाएगा। या तो वो दूसरी कैटेगरी हो जो कि टूरिस्ट है जिसके पास वैलिड बुकिंग है, उनको भी ऐसे प्रॉपर वेरिफिकेशन के बाद अंदर जाने दिया जाएगा। एयरपोर्ट नई दिल्ली और ओल्ड दिल्ली रेलवे स्टेशन पर जो भी पैसेंजर जाएंगे या वहां से निकलेंगे, उनकी मूवमेंट को सहूलियत देने की पूरे की पूरी कोशिश की जा रही है। इस एडवाइजरी में डिटेल्ड सजेस्टेड रूट्स है कि वो कौन सी तरफ से आना चाह रहे हैं, दिल्ली के कौन से क्षेत्र से वो एयरपोर्ट या नई दिल्ली रेलवे स्टेशन या ओल्ड दिल्ली रेलवे स्टेशन जाना चाह रहे हैं, तो सजेस्टेड रूट्स है। जैसा सर ने बताया कि आप ये बार बार हाईलाइट कीजिए, सभी को ध्यान में रखना है कि मेट्रो सेवाएं उपलब्ध है, सिर्फ एक मेट्रो स्टेशन पर सेवाएं उपलब्ध नहीं होगी जो कि प्रगति मैदान के बगल में है, उसके अलावा तमाम मेट्रो स्टेशन पर सुविधा उपलब्ध होगी। तो पब्लिक से यही अपील रहेगी कि सबसे पहला चॉइस वो रखे, वो मेट्रो को रखे। कहीं से भी कहीं जाना है तो आप मेट्रो का इस्तेमाल करें। जो नई दिल्ली डिस्ट्रिक्ट में कोई भी ट्रैफिक एंटर करेगा उसको रेगुलेट किया जाएगा। नई दिल्ली डिस्ट्रिक्ट की बॉर्डर्स पर पिकेट्स लगेगी, ट्रैफिक वहाँ होगा, लोकल पुलिस वहाँ मौजूद होगी। बोनाफाइड रेसिडेंट्स की मैं बात कर चुका हूँ। इसके अलावा ऑथोराइज्ड व्हीकल्स जो नई दिल्ली ज़िले में आने के लिए अधिकृत है, इसमें शामिल होंगे जो भी सरकारी अधिकारी है जो उस दिन अपनी सेवाएं दे रहे हैं G20 समिट के लिए, या तो हाउसकीपिंग वाले जो होटल स्थित है नई दिल्ली में जहां पर डेलीगेशंस रुके हुए हैं, इन होटल्स की housekeeping, catering, waste management services, hospitals से रिलेटेड कोई भी सेवाएं या अन्य इंपॉर्टेंट इंस्टॉलेशंस जो नई दिल्ली में स्थित है, इनसे रिलेटेड कोई भी व्हीकल्स है उनका प्रॉपर वेरिफिकेशन होगा, उसके बाद वो नई दिल्ली में आ पाएंगे। मैं फिर से एक बार दोहराऊंगा कि इन सभी को वैलिड डॉक्यूमेंट्स लेके चलने पड़ेंगे, ऑथोराइजेशन लेटर्स होंगे इनके। अगर वो कॉमर्शियल व्हीकल्स है तो इनके पास इनकी परमिट होगी जो कि वैलिड होनी चाहिए।
इसके बाद हम बात करते हैं सिटी बस सर्विस की, डीटीसी और डिम्स। ये दोनों बस सेवाएं रिंग रोड और रिंग रोड के बियॉन्ड चल पाएगी टुवर्ड्स बॉर्डर। नई दिल्ली डिस्ट्रिक्ट में इनकी मूवमेंट पर निषेध रहेगा। इसके साथ खास खास आप ध्यान रखें, मथुरा रोड आश्रम चौक से आगे की तरफ आईटीओ की तरफ, भैरव रोड, पुराना किला रोड और प्रगति मैदान टनल, ये चार चीज़ें बंद रहेगी तमाम ट्रैफिक के लिए। इस पर बस भी नहीं चलेगा, इसमें जनरल ट्रैफिक भी नहीं चलेगा। इस पर सिर्फ जो एजेंसीज रिक्वायर्ड है, जिनकी सेवाएं ज़रूरी है G20 समिट में, वही इन रोड का इस्तेमाल कर पाएंगे। जो कंट्रोल्ड जोन टू है वो जो हमारा आईटीओ पॉइंट है, डब्ल्यू पॉइंट ए पॉइंट से लेके आप इसे मान सकते हैं आईएसबीटी कश्मीरी गेट तक, ये पूरा इलाका रहेगा नॉर्थ साउथ में, और ईस्ट वेस्ट में सलीमगढ़ बाईपास से लेके रंजीत सिंह फ्लाईओवर तक का ये इलाका रहेगा कंट्रोल्ड जोन टू। ये मुख्य तौर पर आपको इसमें जानने की ज़रूरत यह है कि ये 10 तारीख 9 और 10 के बीच की जो रात है तब से ये एक्टिवेट होगा और 10 की दोपहर को 2 बजे तक रहेगा control zone two. Control zone one जो है और रेगुलेटेड जोन, ये 7 और 8 के बीच की रात मध्य मध्यरात्रि तब से एक्टिवेट होगा और ये 10 और 11 के बीच की मध्यरात्रि तक एक्टिवेट रहेगा कंट्रोल जोन वन और रेगुलेटेड जोन। जैसे ही ये कंट्रोल जोन टू एक्टिवेट हो जाता है तो नई दिल्ली रेलवे स्टेशन को अजमेरी गेट साइड से रिस्ट्रिक्टेड एक्सेस हो जाएगी, ओल्ड दिल्ली रेलवे स्टेशन की रिस्ट्रिक्टेड एक्सेस हो जाएगी श्यामा प्रसाद मुखर्जी की साइड से, शांतिवन चौक पर रिस्ट्रिक्टेड एक्सेस हो जाएगी गीता कॉलोनी की साइड से, आईटीओ पर विकास मार्ग की साइड से, राजघाट चौक पर जवाहरलाल नेहरू मार्ग की साइड से और गुरु नानक चौक पर मिंटो रोड साइड से। इसके अलावा एम्बुलेंस असिस्टेंस कंट्रोल रूम की बात की साहब ने, तो ये जो है एक्टिवेट किया जाएगा सात और आठ की मध्यरात्रि से और इसके लिए एक डेडिकेटेड नंबर है six eight two eight four double zero six zero four. ये एक डेडिकेटेड नंबर है जिस पर एम्बुलेंस असिस्टेंस कंट्रोल रूम को एक्सेस किया जा सकता है। इसके अलावा one one two E R S S जो है, जो हमारा स्टैंडर्ड इमरजेंसी रिस्पॉन्स सिस्टम है, उससे भी एक्सेस होगा ये सेवा। इस सेवा में CATS ambulance, directorate of health service, Delhi के प्रमुख प्राइवेट और सरकारी अस्पताल इससे जुड़े हुए हैं। इसमें समझने की ती-, तीन इंपॉर्टेंट कंपोनेंट्स है। सबसे पहला कंपोनेंट है जो हॉस्पिटल में डिप्लॉयमेंट होगी वो, और ये कैट्स और डीजीएचएस के कंट्रोल रूम में भी हमारी डिप्लॉयमेंट होगी। इसके अलावा साहब ने जैसे आपको बताया कि इंपॉर्टेंट मेजर जंक्शंस 20 आइडेंटिफाई किए गए हैं, वहाँ पर डिप्लॉयमेंट होगी और 10 मोटरसाइकिल राइडर रहेंगे अलग-अलग जंक्शंस पर स्थित, चौबीसों घंटे दो शिफ्ट में रहेंगे वो अवेलेबल। कहीं पर भी ग्रीन कॉरिडोर की डिमांड आ गई, कोई ऑर्गन ट्रांसप्लांट की बात हो गई, कोई ऑर्गन लैंड कर रहा है आउटसाइड दिल्ली से एयरपोर्ट पे, तो वो फैसिलिटी हम सीमलेस कनेक्टिविटी के साथ प्रोवाइड करेंगे।
सजेस्टेड रूट्स जो है उसका ब्यौरा ट्रैफिक एडवाइजरी में डिटेल में दिया गया है। इसमें हम एड्रेस करेंगे नॉर्थ साउथ कॉरिडोर को, ईस्ट वेस्ट कॉरिडोर को, नई दिल्ली रेलवे स्टेशन की access, old Delhi railway station की access, Hazrat Nizamuddin railway station, Sarai Rohilla railway station. इसके अलावा जो एयरपोर्ट की जर्नी होगी, इसमें हम अपील करते हैं लोगों से कि एयरपोर्ट एक्सप्रेस लाइन का उपयोग करें। इसमें हमने और डिटेल लाइंस का भी जिक्र किया हुआ है कि कौन सी जगह से आप आ रहे हैं, साउथ दिल्ली से आ रहे हैं तो कौन सी लाइन ले, ईस्ट दिल्ली से आ रहे हैं तो कौन सी लाइन ले, दिल्ली के अलग अलग क्षेत्रों से आने पर कौन सी लाइन का प्रयोग किया जाए एयरपोर्ट पहुंचने के लिए, ये डिस्क्राइब किया गया है। इसके अलावा अगर रोड की जर्नी करते हैं तो हम हमारी तरफ से एक ये एडवाइजरी रहेगी सभी को कि आप एडवांस में चले, आपके पास टाइम होना चाहिए और आप नेविगेशन ऐप का इस्तेमाल करें जैसे मैप माई इंडिया और गूगल, ये आपको प्रॉपर रूट्स इसमें नेविगेशन में दिखाएंगे कि जो रूट्स बाईपास करते हैं हमारे रिस्ट्रिक्शन को, ताकि आपको मिनिमम इनकन्वीनियंस हो। सिटी बस सर्विस जो है मैं बता चुका हूं आपको कि अलग अलग जगह चलेगी, लेकिन वो रिंग रोड और रिंग रोड के बियॉन्ड चलेगी। इसके अलावा आम जनता से अपील ये रहेगी कि जो सरकार ने घोषणा की है छुट्टी की, उसका फ़ायदा उठाने की कोशिश ये ना करे कि हम घूमने चल पड़े दिल्ली की ओर। ये नई दिल्ली में जो समिट हो रहा है ये देश के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। ये एक ऐसा मौका है जब देश अपना कल्चरल हेरिटेज, अपनी वैल्यूज़, अपनी इवेंट मैनेजमेंट स्किल्स, अपना इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट शोकेस करेगा। तो इसमें हर नागरिक की ये भूमिका होनी चाहिए, उसकी एक फंडामेंटल ड्यूटी है ये कि वो जो पूरा अपना कोऑपरेशन करे, कंट्रीब्यूशन करे कि हमारा जो ये इवेंट है सक्सेसफुल हो, इंडिया अपना सर उठा के दिखा सके, पूरी देश दुनिया में दिखा पाए कि हमने ऐसे बड़े बड़े इवेंट्स अच्छे से ऑर्गेनाइज करने की हमारे में क्षमता है। तो लोगों से अपील रहेगी कि नई दिल्ली की तरफ घूमने ना आ जाए, यहाँ कैजुअल शॉपिंग के लिए कुछ भी अवेलेबल नहीं होगा। सरकार ने घोषणा कर दी है कि नई दिल्ली डिस्ट्रिक्ट के अंदर जो भी मार्केट प्लेसेस, प्राइवेट एस्टेब्लिशमेंट्स है वो सब क्लोज्ड होंगे। आप मेट्रो की सेवा का उपयोग करें और कहीं पे भी दिल्ली में एक जगह से दूसरी जगह जाए, नई दिल्ली को अवॉइड कीजिए। ये हमारा ऑब्जेक्टिव ये है कि लोगों को हैज़ल फ्री मूवमेंट हो, मिनिमम इनकन्वीनियंस हो। साथ ही साथ हमें ये भी ध्यान रखना है कि इतने बड़े जो डेलीगेशंस आ रहे हैं उनकी मूवमेंट स्मूथ होनी है, सिक्योर होनी है, कोई सिक्योरिटी हैजार्ड नहीं हो सकता है, पब्लिक सेफ्टी ज़रूरी है। तो इसीलिए जनता से अपील है मेट्रो की सेवा का उपयोग करें और नई दिल्ली अगर अवॉइड कर सकते हैं तो अवॉइड कीजिए। अगर मेडिकल इमरजेंसी है तो we are truly dedicated and committed, we have set up separate infrastructure. हम उस मूवमेंट को हैज़ल फ्री, सीमलेस और एज फास्ट एज पॉसिबल करवाएंगे। Thank you.